Hello learners, welcome back to our channel StudyIQ Judiciary. This is me Arjata and आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कंडीशन के बारे में जो कि आपके सामने रखी जाएगी तो आपको भी बहुत ज्यादा हंसी आएगी। कंडीशन कुछ इस तरीके की है कि अगर मैं आपको ये बोलूं कि आपके अगेंस्ट जो एफआईआर फाइल की गई है क्योंकि आपने आईपीसी के अंदर कोई ऑफेंस किया है, तो मैं एफआईआर को क्वॉश करने के लिए तैयार हूं, मैं एफआईआर को हटाने के लिए तैयार हूं, आपके अगेंस्ट जो केस फाइल किया गया है उसे कैंसिल करने के लिए तैयार हूं, प्रोवाइडेड आपको जाके कुछ लोगों को बर्गर खिलाना पड़ेगा। तो ये आपका किस तरीके का केस है, क्यों ऐसी कंडीशन Accused के सामने आपकी Delhi High Court के द्वारा रखी गई थी, ये सारी चीजें हम आज के इस केस में आ, समझेंगे, डिस्कस करेंगे। Hi Saddam Hussain, quite quite a unique name. Before we start with the session, please make sure अगर आपने अभी तक हमारे साथ इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे कनेक्ट नहीं किया है तो जल्दी से कनेक्ट कर लीजिए। Telegram, Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, ठीक है, जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप अवेलेबल हैं प्लीज मेक श्योर, ताकि जो भी वीडियोस डाले जा रहे हैं, किसी एग्जाम की कोई नोटिफिकेशन आई है, जैसे आज भी मैं एक इंपॉर्टेंट एग्जाम की आपकी वैकेंसी आई हुई है उसके ऊपर भी मैं एक वीडियो लेके आऊंगी, तो ये सारी चीजें आप मिस आउट ना करो। उसके लिए make sure that you have connected with us on all these platforms. तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Delhi High Court ने एक पर्सन जिसके अगेंस्ट स्टॉकिंग का केस फाइल किया गया था, रेप का केस फाइल किया गया था, साथ ही साथ क्रिमिनल इंटिमिडेशन का भी केस फाइल किया गया था, ये सारे केसेस, ये सारी धाराएं कैंसिल कर दी, उसके उसके अगेंस्ट बन रहा पूरा केस आपका कैंसिल कर दिया इस कंडीशन पे कि अगर वो एक्यूज जाके बर्गर खिला के आएगा। ठीक है, तो केस देखिए आपका यहाँ पे ये था कि Delhi High Court के द्वारा पास किया गया ये डिसीजन है, ये जजमेंट है आपका। ठीक है, तो Delhi High Court ने एक आदमी को ये डायरेक्शन दिया, उसे ये बोला कि दो अनाथ आश्रम में जाके, दो ऑर्फनेजेस में जाके आपको अच्छी क्वालिटी के हाइजीनिक बर्गर्स, यानी जो अच्छी प्रॉपर सेफ एनवायरनमेंट में बनाए गए हैं, ऐसे बर्गर्स आपको जाके ऑर्फनेजेस में, अनाथ आश्रम में जाके खिलाने होंगे अगर आप चाहते हैं कि आपके अगेंस्ट जो एफआईआर फाइल की गई है, रजिस्टर की गई है, उसे हम क्वॉश कर दें। अब एफआईआर जो फाइल की गई थी आईपीसी के अंदर इस पर्सन के अगेंस्ट, वो की गई थी तीन ऑफेंसेस के अगेंस्ट आईपीसी के जो हैं। एक है आपका रेप का ऑफेंस, यानी सेक्शन 375, यानी अगर आप किसी भी महिला के साथ सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हैं बिना उसकी कंसेंट के, बिना उसके विल के, या फिर अगर उस महिला का कंसेंट जो है वो जोर जबरदस्ती से डरा के धमका के लिया गया है, तो वो होता है आपका रेप का ऑफेंस। साथ ही साथ स्टॉकिंग का ऑफेंस और आपका क्रिमिनल इंटिमिडेशन, ये तीन केसेस इस आदमी के अगेंस्ट इनकी फॉर्मर वाइफ ने फाइल किए थे। इनकी जो बीवी थी जिनसे इनका तलाक हो चुका है, उसने इस आदमी के अगेंस्ट ये तीनों केसेस आपके लगाए थे।
अब एक बार स्टॉकिंग के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट प्रोविजन है ये आपका 354 डी के अंदर। 2013 का जो आपका क्रिमिनल अमेंडमेंट हुआ था जस्टिस वर्मा कमेटी के द्वारा, उस कमेटी के रिकमेंडेशन पे ये सेक्शन आपका आईपीसी में ऐड किया गया था कि कोई भी पर्सन अगर क्या करता है, कोई भी आदमी किसी भी महिला का पीछा करता है, जबरदस्ती उससे कांटेक्ट करने की, पर्सनल इंटरेक्शन करने की कोशिश करता है, एक बार अगर वो महिला डिसइंटरेस्ट दिखा चुकी है कि वो आपसे कांटेक्ट करने में, आपसे बात वगैरह करने में इंटरेस्टेड नहीं है, या फिर किसी भी ऑनलाइन मीडियम के थ्रू, इंटरनेट मीडियम के थ्रू आप उससे कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हो, तो वो सब कुछ आपका स्टॉकिंग में आता है, जो कि 354 डी के अंदर में दिया है। इसके बाद 503 में आपका दिया है क्रिमिनल इंटिमिडेशन, कि अगर आप किसी भी पर्सन को डराते हैं, धमकाते हैं कि आप उनकी बॉडी को, उनकी प्रॉपर्टी को या फिर उनकी इमेज को, उनकी रेप्यूटेशन को किसी भी तरीके से नुकसान पहुंचाएंगे, या फिर किसी ऐसे पर्सन की बॉडी या प्रॉपर्टी या रेप्यूटेशन को नुकसान पहुंचाएंगे जिसमें ये पर्सन इंटरेस्टेड है, यानी कि जैसे कि आपका कोई फैमिली मेंबर हो गया, तो वो आपका माना जाता है क्या क्रिमिनल इंटिमिडेशन सेक्शन 503 के अंदर। तो ये आपके तीन प्रोविजंस हैं जो इस आदमी के अगेंस्ट फाइल किए गए थे, जिनके अगेंस्ट, जिसके बेसिस पे इनके अगेंस्ट एफआईआर यहाँ पे फाइल की गई थी। तो ये जो सिंगल जज बेंच का जजमेंट है आपका जस्टिस जसमीत सिंह का, उन्होंने यहाँ पे एफआईआर फाइल की है उस आदमी के अगेंस्ट, क्योंकि एफआईआर जिस पर्सन के द्वारा फाइल की गई थी वो उनकी फॉर्मर वाइफ ही थी। अब हस्बैंड और वाइफ के क्योंकि रिलेशंस अच्छे नहीं थे, आ, उनके बीच में काफी ज्यादा लड़ाई झगड़े होते थे, काफी ज्यादा टेम्परामेंट के इश्यूज थे, जिसके चलते इनकी शादी जो है वो खत्म हो गई थी। दोनों ने यहाँ पे शादी को एंड कर दिया था। तो कोर्ट ने, यानी कि आपके जज ने यहाँ पे वही चीज बोली कि कहीं ना कहीं इसमें एक मैट्रिमोनियल डिस्प्यूट ही हमको देखने को मिल रहा है, तो इस केस को आगे और खींचने का, बढ़ाने का कोई भी मतलब नहीं है। तो दूसरी चीज, अगर हम सीआरपीसी के प्रोविजन की भी बात करते हैं कि क्या अगर किसी पर्सन के अगेंस्ट एफआईआर फाइल की गई है तो क्या उसे कैंसिल किया जा सकता है, क्या इस तरीके से उसको कॉश किया जा सकता है, तो इसका प्रोविजन हमको सेक्शन 482 सीआरपीसी में भी दिया हुआ है। तो सेक्शन 482 ये बोलता है कि अगर दोनों पार्टीज के बीच में, यानी जो विक्टिम है आपका या फिर जो Accused है आपका, उनके बीच में अगर किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज हो जाता है तो हाई कोर्ट आपका एफआईआर को क्वॉश यहाँ पे कर सकता है। ठीक है, तो दोनों पार्टीज जिनके बीच में कॉम्प्रोमाइज हुआ है वो एक जॉइंट पिटिशन यहाँ पे फाइल कर सकते हैं सेक्शन 482 के अंदर कि हम एफआईआर को कैंसिल यहाँ पे करवाना चाहते हैं। कोर्ट उस पिटिशन को स्टडी करेगा, देखेगा कि क्या पार्टीज के बीच में सच में यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज हुआ है, और अगर कोर्ट आपका सेटिस्फाइड है तो सेटिस्फाइड होने के बाद कोर्ट उस एफआईआर को वहां पे कैंसिल कर देगा, क्वॉश कर देगा। और अगर कोर्ट को लगता है कि यहाँ पे जो कॉम्प्रोमाइज है वो किसी भी जोर जबरदस्ती से थ्रेट करके, धमकी वगैरह देके लाया जा रहा है, तो वहां पे हाई कोर्ट जो है वो उस एफआईआर को क्वॉश करने से मना भी कर सकता है। तो इसी प्रोविजन के बेसिस पे इस केस के अंदर इस एफआईआर को क्वॉश किया गया है, कैंसिल किया गया है, क्योंकि जो दोनों पार्टीज हैं, यानी वो आदमी, वो एक्यूज्ड आपका जिसके अगेंस्ट ये सारे केसेस फाइल किए गए थे, प्लस उनकी जो फॉर्मर वाइफ है, एक्स वाइफ जो है, उनके बीच में कॉम्प्रोमाइज, एक सेटलमेंट हो गया था मीडिएशन सेंटर में, ठीक है। और हस्बैंड और फॉर्मर उनकी जो एक्स वाइफ है, उन्होंने ये बोला कि हमने आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर लिया है, जो कि हमारी खुद की इच्छा से है, ठीक है, बिना किसी जोर जबरदस्ती के, बिना किसी दबाव के, बिना किसी धमकी वगैरह के हम कोर्ट को इस केस को आउट ऑफ कोर्ट सेटल करना चाहते हैं, ठीक है। तो हमें अब क्रिमिनल केस में आगे जो है वो यहाँ पे नहीं बढ़ना है। तो जब इनकी फॉर्मर वाइफ ने, जिन्होंने इनके ऊपर ये तीन केस फाइल किए थे, रेप का, स्टॉकिंग का और क्रिमिनल इंटिमिडेशन का, जब इनकी वाइफ ने यहाँ पे ये चीज बोली कि आ, मुझे इस एफआईआर को क्वॉश करवाने में कोई भी दिक्कत नहीं है, मैं इस एफआईआर को कैंसिल यहाँ पे करना चाहती हूँ, तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए जज ने भी यहाँ पे अग्री किया कि हाँ ठीक है, ये एफआईआर आपकी कैंसिल की जा सकती है। लेकिन जब एफआईआर कैंसिल करने के लिए जज ऑलरेडी मान गए थे, तो फिर ये बर्गर खिलाने वाली बात कहां से आती है? अनाथ आश्रम में ये बर्गर बांटने वाला पॉइंट जो है वो आपका कहां से आता है? तो कोर्ट ने देखिए यहां बोला कि आपके लड़ाई झगड़े के चक्कर में, आपके आपसी मतभेद के चक्कर में, आपके घर की लड़ाइयों के चक्कर में आप ये देखो कि आपने कोर्ट का कितना टाइम बर्बाद किया, ठीक है, क्योंकि आप ये केस जो आप फाइल किया था आपने अपने एक्स हस्बैंड के अगेंस्ट, ये केस आपने 2020 में फाइल किया था। 2020 से पुलिस की बहुत ज्यादा मेहनत लगी, क्योंकि आपने केसेस ही ऐसे लगाए थे, रेप, स्टॉकिंग और क्रिमिनल इंटिमिडेशन, यानी पुलिस को कितना सारा इन्वेस्टिगेशन वगैरह करना पड़ा होगा, पुलिस को कितनी ज्यादा यहाँ पे मेहनत करनी पड़ी होगी। साथ ही साथ आपने कोर्ट का भी बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट किया। वही टाइम हम ज्यादा और इंपॉर्टेंट मैटर्स पे लगा सकते थे, बट क्योंकि हमको लगा कि आपका केस जेन्युइन है तो हमने आपका केस यहाँ पे सुना। तो कहीं ना कहीं आपने कोर्ट, Judiciary और पुलिस तीनों का समय क्योंकि बर्बाद किया ऐसी स्टूपिड केस को लाके जो जो अब आप कंटिन्यू भी नहीं करना चाहते हो, जिसको खत्म करना चाहते हो, तो कोर्ट ने बोला कि इसकी कुछ ना कुछ सजा, इसकी कुछ ना कुछ पनिशमेंट तो आपको दी जाएगी। अब सजा ये है, पनिशमेंट ये है कि आप सोसाइटी के लिए कुछ अच्छा काम करिए, सोशल गुड करिए। तो सोसाइटी के लिए अच्छा काम, सोशल गुड, जज ने यहाँ पे ये बोला कि भाई आप काम क्या करते हैं। उन्होंने एक्यूज से यहाँ पे पूछा कि आपका काम क्या है, आपका प्रोफेशन यहाँ पे क्या है। तो हियरिंग के दौरान, during the course of the hearing, जब एक्यूज्ड मैन ने आपके ये बताया कि उनके दो बर्गर के जॉइंट्स हैं, वाटर बर्गर, बर्गर सिंह बहुत ही फेमस आपके बर्गर के जॉइंट्स हैं, आपने सुना हुआ होगा। तो जब यहाँ पे उस आदमी ने बोला कि मेरे बर्गर के चेन्स हैं, मैं बर्गर की शॉप यहाँ पे चलाता हूँ नोएडा और मयूर विहार के अंदर, तो जज ने यहाँ पे बोला कि फिर आप एक काम करिए, जो सोशल गुड करने की हम बात कर रहे हैं, जो अच्छी चीज आप सोसाइटी के लिए करिए, पब्लिक के लिए कर लिए, क्योंकि आपने कोर्ट का और पुलिस का इतना टाइम जो बर्बाद किया है उसके चक्कर में, आप अनाथ आश्रम के अंदर जाके, ऐसे दो अनाथ आश्रम जिसकी ईच की कैपेसिटी कम से कम सौ बच्चों की हो, ऐसे दो अनाथ आश्रम में जाके आप अच्छे हाइजीनिक सेफ एनवायरनमेंट में बने हुए जो बर्गर्स हैं वो आप जाके बांटेंगे। और जिस पुलिस थाने में, जिस पुलिस स्टेशन में आपकी वाइफ ने यहाँ पे केस फाइल किया था, उस पुलिस थाने के जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स थे, जो आपके केस का इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, वो जाके ये देखेंगे कि ये काम एग्जीक्यूट किया जाए। तो यहाँ पे जज ने उनको ये ऑर्डर दिया था कि हम आपके अगेंस्ट जो एफआईआर है उसे कैंसिल कर रहे हैं, सब्जेक्ट टू कि अगर आप अच्छे hygienic, good quality, safe environment में बने हुए बर्गर्स जो हैं वो जाके कोविड प्रोटोकॉल्स को ध्यान में रखते हुए, कोविड के रेगुलेशंस को ध्यान में रखते हुए दशहरा के दिन, क्योंकि अच्छी बात है आ, आपका फेस्टिवल है, बहुत ही फेमस आपका त्योहार होता है दशहरा, तो दशहरा के दिन या फिर दशहरा के आसपास किसी भी टाइम पे आप जाएंगे अनाथ आश्रम के अंदर, ठीक है, और दो अनाथ आश्रम के अंदर जाके आप वहां पे बर्गर खिला के आएंगे। और जो पुलिस वाले हैं जो आपके केस का इन्वेस्टिगेशन कर रहे थे, वो यहाँ पे ये देखेंगे कि इस काम को ठीक से एग्जीक्यूट यहाँ पे किया जाए और आपने ये कंडीशन यहाँ पे पूरी की है कि नहीं की है। सो गाइज, I hope आज का जो सेशन है काफी इंटरेस्टिंग सेशन था, तो मुझे लगा आपको भी पता होनी चाहिए कि ऐसी बातों पे भी आपकी एफआईआर क्वॉश की जा सकती है। आज से कुछ दिन पहले भी ऐसा ही एक आ, आपकी ऐसा ही केस आया था जहां पे Delhi High Court ने एफआईआर क्वॉश करने के लिए, कैंसिल करने के लिए Accused आदमी पे ये कंडीशन लगाई थी कि आप जाके सैनिटरी पैड्स, जो सैनिटरी नैपकिन्स आपके होते हैं, वो जाके डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो आपके अगेंस्ट जो एफआईआर फाइल की गई है उसे कैंसिल कर दिया जाएगा, क्वॉश कर दिया जाएगा। Now before we end with the session, एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए ये है कि आप में से जो लोग StudyIQ Judiciary के साथ अपनी Judiciary एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, because यहाँ पे कोर्सेज काफी ज्यादा अफोर्डेबल हैं और आपके टारगेटेड स्टेट के हिसाब से यहाँ पे देखिए कोर्सेज बनाए जाते हैं, यानी आप इनमें से जिस भी स्टेट की तैयारी कर रहे हो, Haryana है, West Bengal है, Uttar Pradesh है, Madhya Pradesh है, आपका स्पेसिफिक कोर्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। और कोर्स के अंदर आप देख सकते हैं आपको क्या क्या चीजें यहाँ पे मिलती हैं। तो कोर्स के अंदर अगर मैं आपको दिखाऊं तो सारे कोर्सेज के अंदर आपको यहाँ पे प्रिपरेशन स्ट्रैटेजी बताई जाती है, सारे Major Minor सब्जेक्ट्स आपके कवर होते हैं, लीगल Current Affairs जीके जो कि Delhi Judiciary, यूपी, Bihar, एमपी वगैरह में पूछे जाते हैं, उसकी क्लासेस आपको मिलती हैं। आपके जितने माइनर सब्जेक्ट्स हो गए, ज्यूरिस्प्रूडेंस है, लॉ ऑफ टॉर्ट्स है, आपका मुस्लिम लॉ है, हिंदू लॉ है, Judgement Writing, Mains preparation, यानी वहां तक की तैयारी आपको करवाई जाती है, प्लस आपको इंग्लिश के लिए Judiciary पास्ट ईयर क्वेश्चंस, ये सारी चीजें प्रोवाइड की जाती हैं। प्लस इस कोर्स को खरीदने का एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग फीचर है। इंटरेस्टिंग फीचर ये है कि हम लोगों का जो एजुकेटर्स हैं, जो टीचर्स हैं StudyIQ के कोर्स में, हमारा आपके साथ एक प्रॉपर इंटरेक्शन बना रहे, एक लाइव इंटरेक्शन वहां पे बना रहे। तो जो हमारे पेड सब्सक्राइबर्स हैं, जिन्होंने हमारा पेड कोर्स खरीदा हुआ है, उनके लिए हर फ्राइडे, हर फ्राइडे विदाउट एनी स्किपिंग, कभी भी ये सेशन हमारा स्किप नहीं होता है, हर फ्राइडे शाम को छह बजे, ठीक है, हम एक लाइव डाउट सॉल्विंग सेशन रखते हैं जिसमें आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी क्वेश्चन है, किसी भी लॉ से रिलेटेड, किसी भी प्रोविजन से रिलेटेड या किसी जनरल लीगल अफेयर से रिलेटेड, वो सारे डाउट्स, वो सारे क्वेरीज आपके सॉल्व करवाए जाते हैं हमारे फ्राइडे के सेशन में। तो ये सारी चीजें आप देख सकते हो, एक फुल होलिस्टिक प्रिपरेशन जिसे हम कह सकते हैं वो आपको यहाँ पे मिलती है Judiciary की, बहुत ही ज्यादा कम प्राइस में, बहुत ही ज्यादा किफायती अफोर्डेबल प्राइस जिसे हम बोल सकते हैं। So guys, with that I come to the end of the session. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, जो भी इंफॉर्मेशन मैंने डिस्कस की वो आपको समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा then don't forget to like the video, don't forget to share the video, ठीक है, एंड Subscribe करना तो बिल्कुल भी मत भूलना, ताकि जब भी कोई वीडियो डलता जाए तो आपको उसकी इंफॉर्मेशन मिलती रहे। So take care everyone, all the best for your preparation. I will see you soon, bye bye.